एग्जिट पोल हो गए फेल। राहुल, ममता और तेजस्वी की तिकड़ी ने अपने अपने राज्यों में कर दिया खेल। इस बार के लोकसभा चुनाव के नतीजे सच में चौंकाने वाले हैं। चुनाव आयोग ने सभी 543 सीट्स के नतीजे घोषित कर दिए हैं और फाइनल टैली के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी अपने दम पर बहुमत नहीं पा सकी है। पिछले तीन लोकसभा चुनाव में ऐसा पहली बार हो रहा है कि बीजेपी 272 के जादुई आंकड़े से काफी नीचे है। बीजेपी का टोटल फिगर है 240 और जो अलायंस है NDA वो लगभग 293 के आसपास है। अब सबसे बड़ा सवाल, नरेंद्र मोदी अगर देश के प्रधानमंत्री बन रहे हैं तो उनकी सरकार कैसी होगी? इस अलायंस में कौन-कौन पार्टनर्स अभी भी रहेंगे? कहीं ऐसा तो नहीं कि nitish kumar अगली रेलगाड़ी पकड़ लेंगे, कहीं ऐसा तो नहीं कि chandrababu naidu पलटी खा लेंगे। इन सभी सवालों के जवाब हम आज की NEWJ Dialogue में ढूँढने की कोशिश करेंगे। My colleague Abhishek Pandey is with me. Abhishek, क्या लगता है सरकार बन रही है या नहीं बन रही है? सबसे बड़ा सवाल तो सब लोग यही पूछ रहे हैं आज।
फिलहाल जो कैलकुलेशन सामने दिख रही हैं उस उस हिसाब से देखने आएँगे तो सरकार इनकी कंफर्टेबली बन रही है, इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर अगर बीजेपी की अकेले की बात करते हैं तो 240 इनके पास नंबर्स हैं और वहीं अ, इंडिया ब्लॉक की बात करते हैं तो उनके पास 231 पूरे इंडिया ब्लॉक का नंबर है। तो मुझे लगता है कि आसानी बीजेपी को है क्योंकि NDA जो है वो करीबन 293, 294 का जो आंकड़ा है करीबन वहाँ पर पहुँची है और 272 चाहिए सरकार बनाने के लिए, तो वो बहुत ईजिली पहुँच सकते हैं और सरकार बना सकते हैं।
जब भी इस तरीके के नतीजे सामने आते हैं तो सबसे पहला सवाल यह पूछा जाता है कि राष्ट्रपति किसको बुलाने वाले हैं, किसको इनवाइट करेंगे सरकार बनाने के लिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो आई डोंट थिंक इसमें कोई कंफ्यूजन है कि किसको इनविटेशन मिलेगा सरकार बनाने का।
नहीं, वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल देखा जाता है तो सबसे जो सिंगल लार्जेस्ट नहीं नहीं इनफैक्ट जो जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होती है सबसे पहले उसे प्रस्ताव दिया जाता है, तो वो अपने अलायंस के साथ फिर वहाँ पर प्रस्ताव रखते हैं कि हम सरकार बना सकते हैं।
सबसे बड़ा अलायंस जो है, प्री पोल अलायंस जो है, वो NDA है। और यहाँ पे तो ये बात भी नहीं है ना कि बीजेपी अकेले चुनाव लड़ी, ये तो प्री पोल अलायंस था, NDA प्री पोल अलायंस था, चुनाव आयोग में रजिस्टर्ड है कि NDA चुनाव लड़ रहा है, किन किन सीटों पे लड़ रहा है।
बिल्कुल। हम्म। यस।
तो जो इन्विटेशन है राष्ट्रपति की तरफ से वो तो NDA को ही जाएगा, नरेंद्र मोदी को ही जाएगा।
बिल्कुल।
एक और इंटरेस्टिंग खबर मैं आपको बताऊँ अभिषेक की, पिछले चुनावों में जब चुनाव नतीजे घोषित हुए और जो शपथ हुई नरेंद्र मोदी की दूसरे टर्म की, उसमें करीब 10 दिन का गैप था।
हम्म।
लेकिन इस बार ऐसा कहा जा रहा है कि 3 दिन से ज्यादा वेट नहीं किया जाएगा। क्या, क्या किसी बात का डर है?
देखिए, डर तो है बिल्कुल। आप जब आपके पास बहुमत नहीं होती है, आपकी पार्टी जो है वो जादुई आंकड़े से कम पे रह जाती है, तो डर तो लगेगा आपको, क्योंकि आपको आप Coalition government चलानी है। और ये डर, सबसे बड़ा डर मुझे लगता है फिलहाल बीजेपी के लिए जो है वो है जेडीयू, nitish kumar.
ये डर दे कौन रहा है, सबसे बड़ा सवाल। पलटी कुमार
nitish kumar की हिस्ट्री रही है कि जब उन्हें कुछ चीज़ ऑफर कर दी जाती है वो बहुत बड़े अपॉर्चुनिस्टिक हैं। जब उन्हें कोई चीज़ ऑफर कर दी जाती है तो वो तुरंत उस चीज़ के लिए पीछे।
डिप्यूटी पीएम ऑफर किया है, ऐसी खबरें हैं इंडिया अलायंस ने कि आप डिप्यूटी पीएम बन जाइए, हमारे साथ आ जाइए।
हाँ। तो देखिए अब कैसा कैसे ये चीज़ें सारी चीज़ें अनफोल्ड होती है, तो अब आपको पता है कि ये पॉलिटिक्स है और ख़ास करके जब हम nitish kumar की बात करते हैं तो प्रिडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल है। अ, हाल ही के आज सुबह की जो अ, तस्वीरें जो सामने आई जहाँ पर वो एक ही प्लेन में वो और तेजस्वी यादव एक साथ आए हैं, दोनों भी दिल्ली पहुँच रहे थे, एक इंडिया गठबंधन की मीटिंग में जा रहे थे तो दूसरी NDA की। अब पता नहीं कि वो अ, <laughs> दोनों भी दोनों दोनों भी कहीं ना कहीं इंड-, इंडिया अलायंस की मीटिंग में कहीं शामिल हो सकते हैं, ये इसके चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं।
nitish kumar कौन सी मीटिंग में पहुंचेंगे?
बट देन अगेन कि ये तो देखने वाली बात होगी और nitish kumar का भरोसा नहीं है। और जो मुझे लगता है बीजेपी को भी पता है, amit shah और नरेंद्र मोदी, अ, जब ये रिजल्ट सामने आ गए तब उनको पता हो, हो चल गया होगा कि यार हम, अ, nitish kumar पे तो रिलाय नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं टीडीपी की, तो टीडीपी ने खुलेआम समर्थन भी किया है और टीडीपी 2019 में ये गलती कर चुकी है, तो मुझे नहीं लगता दोबारा इस गलती को वो दोहराएंगे।
अगर chandrababu naidu आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव में अगर बहुमत से नीचे रह जाते और अगर उनको जरूरत होती बीजेपी की, तो फिर भी एक ये वाला फैक्टर था कि हाँ चलो ठीक है, बीजेपी का सपोर्ट हमें राज्य में चाहिए तो हम बीजेपी को सेंटर में सपोर्ट करेंगे। हम्म। लेकिन टीडीपी खुद सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है और अपने दम पे सरकार बना सकती है आंध्र प्रदेश में। क्या सच में chandrababu naidu के पास कोई रीजन नहीं है इंडिया अलायंस छोड़ के जाने का, इंडिया अलायंस ज्वाइन करने का?
मैं आपको बता रहा हूँ ना कि पहली बात तो दो चीज़ें, अ, है। पहली चीज़ कि एक बार chandrababu naidu ने ऐसा कर लिया है, 2019 में उन्होंने इसी तरीके से किया था, उन्होंने, अ, NDA छोड़कर इंडिया अलायंस ज्वाइन किया, उसके चुनाव के पहले किया, लेकिन उसका नतीजा उनको देखने मिल गया।
बट वो चुनाव के पहले किया, चुनाव के पहले किया, क्लीन स्वीप, अ, हो गई थी वाईएसआरसीपी।
तो इस बार का भी जो मैंडेट है वो, अ, अगर हम देखने जाएंगे तो कॉन्स्टिट्यूशनली वो NDA का मैंडेट है, जिसके ऊपर टीडीपी इतने भारी संख्या में उनके नंबर्स आए हैं।
हम्म।
तो मुझे नहीं लगता कि ये दोबारा ये गलती, अ, टीडीपी करेगी और इस बार चांस लेगी कि इंडिया अलायंस में जाए। और दूसरी इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप वहाँ जाते हैं तो आपको मिलेगा क्या? वहाँ पर तो बहुत सारे लोग हैं चीज़ें लेने के लिए, वहाँ पर तो पीएम बनने के लिए इतने सारे लोग हैं, डेप्यूटी पीएम बनने के लिए इतने सारे लोग हैं, मिनिस्ट्री तो तौबा तौबा इतने सारे लोग हैं कि किसको क्या मिलेगा भगवान जाने।
हाँ, तो पीएम बनने के लिए 15 कैंडिडेट हैं।
तो मुझे नहीं लगता कि इतना रिस्क लेगी, अ, टीडीपी इतना रिस्क लेगी कि यार मैं वहाँ जाके चांस करते हूँ। इनफैक्ट अगर वो यहाँ रहते हैं, NDA में रहते हैं, तो उनके चांसेस, बार्गेनिंग पावर बहुत ज़्यादा बड़ी होगी, उनको बिना बोले चीज़ें, कुछ अच्छी चीज़ें मिल सकती हैं, अच्छे अच्छे कैबिनेट्स, अ, मिल सकते हैं उनको। और जहाँ तक मैं, जहाँ तक मेरा अनुमान है तो शायद स्पीकर की पोस्ट भी दी जा सकती है।
chandrababu naidu वैसे भी बहुत पुराने अलाई हैं बीजेपी के, वाजपेयी, अ, एरा के समय से वो NDA में जुड़े रहे हैं, बीजेपी के साथ उन्होंने सरकारें चलाई हैं।
बिल्कुल। हम्म।
अ, मुख्यमंत्री जब वो थे तब उनकी पार्टी के कई सांसद मिनिस्टर रहे हैं वाजपेयी गवर्नमेंट में। तो ये अलायंस ऐसा नहीं कि अभी एकदम से, अ, पैदा हो गया, ये काफी पुराना अलायंस है। बीच में जरूर 5 साल का एक ऐसा गैप था जो आप कह रहे हैं 19 से 24 का, जिस समय ये अलायंस टूट गया था।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अगर chandrababu naidu छोड़ के चले गए, nitish kumar छोड़ के चले गए, ये दोनों अगर किसी भी वजह से छोड़कर चले गए, इंडिया अलायंस उन्होंने ज्वाइन कर लिया, तो क्या परिदृश्य बनेगा? क्या इंडिया अलायंस की सरकार बन सकती है?
देखिए, पहली बात तो, अ, हाइपोथेटिकली अगर हम बात करते हैं कि अगर टीडीपी और जेडीयू दोनों भी छोड़कर जाते हैं और इंडिया अलायंस ज्वाइन करते हैं, फिर भी इनके नंबर कम पड़ रहे हैं, तब भी इनकी सरकार 272 नहीं पहुंच रही है, इनको उसके लिए भी स्ट्रगल करना पड़ रहा है।
तब भी सरकार नहीं बना पाएंगे।
और अगर यहाँ से ये, अ, छोड़कर जाते हैं और अगर आप गुणा गणित सब मिलाते हैं कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, अगर आप तीन भी पकड़ते हैं और इनके बाकी के जो दल हैं, अगर ये बाहर से, अगर जैसे फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकली अगर हम बात करते हैं, अगर टीडीपी छोड़कर जाने की कोशिश करती है या चली जाती है तो इनके पास दूसरा ऑप्शन जगन मोहन रेड्डी है। जगन मोहन रेड्डी के चार एम पीज हैं जो जिसका सपोर्ट ये ले सकते हैं और वो सपोर्ट लेकर ये आराम से फिर 272 का आंकड़ा क्रॉस कर सकते हैं।
तो अल्टीमेटली सरकार नरेंद्र मोदी की ही बनेगी, कितना भी आप इधर उधर हो जाएं, लेकिन इस इस कंडीशन में कोई चेंज नहीं होने वाला है।
अल्टीमेटली आप ये ऐसा कह सकते हैं कि ये सरकार बन रहे हैं। नहीं नहीं, ये जो पूरा कैलकुलेशंस है, बिल्कुल ये पूरा कैलकुलेशंस मुझे लगता है कल रात को बैठ के इन्होंने भी स्टडी किया होगा कि अ, कैसे किया जा सकता है। और ये बहुत सिंपल तरीका है कि ये सरकार ऐसे ना वैसे दोनों तरीके से बना रहे हैं।
अच्छा, एक और चीज, क्या देश एक बार फिर से Coalition government की तरफ बढ़ चला है? दस साल में आ, कभी कोई Coalition government नहीं आई, दो चुनाव हुए, दोनों में क्लियर मैंडेट था बीजेपी को।
बिल्कुल।
ये अलग बात है कि उन्होंने सभी सहयोगियों को साथ में लिया, जो प्रीपोल अलायंसेस उनको उन्होंने बरकरार रखा, उनको मंत्री पद भी दिए, लेकिन सिंगल majority के साथ बीजेपी ने सरकार चलाई है। अब 10 साल के बाद पहली बार ये हो रहा है कि बीजेपी को नॉन मेजॉरिटी गवर्नमेंट चलानी पड़ेगी, Coalition government चलानी पड़ेगी, जो जेन्युइन Coalition government जो वाजपेयी ने चलाई या मनमोहन सिंह ने चलाई।
बिल्कुल।
तो कितना फर्क होगा नरेंद्र मोदी के लिए वो गवर्नमेंट चलाना जिसमें वो सर्वे सर्वा थे और ये गवर्नमेंट चलाना जिसमें वो काफी डिपेंडेंट हैं।
आप इसका सबसे पहला उदाहरण तो आपने कल ही देख लिया होगा जब रिजल्ट्स ऑलमोस्ट क्लियर हो गए थे, करीबन शाम के साढ़े आठ बजे जब पीएम मोदी लाइव आए तब उन्होंने मोदी सरकार न कहते हुए NDA सरकार कहा। तो पहला एग्जाम्पल आपको वहाँ दिख गया कि ये ये गवर्नमेंट कितनी स्ट्रांग होगी और इनके डिसीजंस कितने स्ट्रांग हो सकते हैं। अ, दूसरी बात जब आप करते हैं कि यार जब आप Coalition government चलाते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ों पे एडजस्ट करना पड़ता है, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, ठीक है।
कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा।
जो रिफॉर्म्स की बात ये कर रहे थे कि यार अगर हम आते हैं सरकार में बहुत अच्छे नंबर्स हमारे होते हैं, तो वो जो रिफॉर्म्स लाने की बात कर रहे थे, अब मुझे लगता है कि वो रिफॉर्म्स बहुत स्लोली आएंगे और स्लोली आ सकते हैं या तो फिर शायद नहीं भी आ सकते इन पाँच साल।
ओके, जिस एजेंडा की नरेंद्र मोदी बात कर रहे थे चुनावों में कि हमारा जो मैनिफेस्टो संकल्प पत्र जो है वो ये ये मुद्दों पर है, कौन कौन से मुद्दे, कौन कौन से इश्यूज कॉम्प्रोमाइज होने वाले हैं? क्या यूसीसी कॉम्प्रोमाइज होगा?
देखिए, अगर डिफेंसिव खेलना है अगर NDA को तो ये कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा।
One nation one election.
One nation one election, UCC, फिर आप एनआरसी की बात कर लीजिए, ये सारी चीज़ों पे अगर ये डिफेंसिव खेलने की कोशिश कर रहे हैं तो इनको ये सारे रिफॉर्म्स को धीरे-धीरे लेना पड़ेगा।
लेकिन कल नरेंद्र मोदी ने बीजेपी मुख्यालय में जब वो आ पहुंचे रात में, तब उन्होंने ये भी कहा कि मैं अभी भी कड़े फैसले लूंगा, बड़े फैसले लूंगा, कड़े फैसले लूंगा।
हम्म। हाँ, तो इससे ये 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 दो संकेत दे रहे हैं। एक तो ये कि यार भले हम Coalition government चलाएंगे लेकिन हमारे रिफॉर्म्स अभी भी आएंगे। तो कहीं ना कहीं वो एक संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि यार जो हमने बोला था, जो हमने वादे किए थे आपसे, वो हम आज भी उस पर डटे हुए हैं और वो डिसीजंस हम लाकर देंगे, वो हम डिलीवर करेंगे।
जुडिशियल रिफॉर्म्स,
जुडिशियल रिफॉर्म्स मुझे लगता है बहुत मुश्किल है। अब अपोजिशन के पास अब काफ़ी ज़्यादा नंबर्स हैं।
कुछ मुद्दों पे वो सहमत हो सकते हैं। कॉलेजियम वाला मुद्दा क्योंकि कांग्रेस ने भी काफ़ी टाइम से उठाया था उस चीज़ को, उसके ऊपर क्वेश्चन भी किए थे, कांग्रेस के काफ़ी बड़े नेताओं ने उस पर क्वेश्चन किए थे। तो मुझे लगता है एक वो आ, ऐसा डिसीजन होगा जहाँ पर सहमति से वो पास हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आसानी से इतनी जल्दी हो।
बट कांग्रेस की कांग्रेस की ये हिस्ट्री रही है पिछले दस सालों में अगर आप देख लें तो जिन मुद्दों को पहले उन्होंने समर्थन दिया था, नरेंद्र मोदी के पीएम बनने के बाद उन्हीं मुद्दों को उन्होंने अपोज भी किया था।
हम्म।
तो मुझे ये भी बहुत डाउट है कि क्या किसी मुद्दे पे सच में सहमति बन पाएगी सत्ता पक्ष और विपक्ष की,
बिल्कुल। आने वाले पाँच साल अब बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी तो नहीं कहूँगा, लेकिन ऐसे बहुत ज़्यादा ट्रबल वाले होंगे कि अगर आप पार्लियामेंट का कोई सेशन चल रहा है तो उसको डिसरप्ट कर दिया जाएगा, पार्लियामेंट में कोई बिल पास नहीं होगा आसानी से, बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा बीजेपी को। तो ये सारी चीज़ें तो देखने मिलेंगी और इसमें कांग्रेस की बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है, क्योंकि 99 और अगर आप इंडिपेंडेंस मिला लेते हैं पप्पू यादव जैसे का, तो 100 लगभग 100 सीटें, 100 सीट इनकी खुद के पास है, 100 वोट्स होंगे पार्लियामेंट के अंदर। तो ये बहुत बड़ा नंबर है।
जो बड़ा नंबर है।
आप इतना नंबर्स पहले ये इनके पास था ही नहीं। अब ये जो है ना, आप कांग्रेस के अकेले के पास 100 हैं और फिर बाकी के अगर इनके अलायंस मिला लेते तो करीबन 230, 231 वोट्स हैं इनके पास।
इंटरेस्टिंग बात यह है कि पिछले दो टर्म्स में, पिछले दो लोकसभाओं में कांग्रेस के पास विपक्ष का नेता बनाने का भी वोट नहीं था।
हम्म।
इतने नंबर भी नहीं थे कि विपक्ष का नेता बना सके कांग्रेस।
अब
पहली बार अब दस साल में विपक्ष का नेता तो बनेगा।
फाइनली 10 साल के बाद, 10 साल के बाद मुझे लगता है rahul gandhi, नहीं मुझे लगता है कि rahul gandhi ही है फिट कैंडिडेट हैं ऑपोजिशन।
कौन बनने वाला है? अधीर रंजन चौधरी तो चुनाव हार गए हैं, बट rahul gandhi जिम्मेदारी लेंगे, वो नॉर्मली जिम्मेदारी से पीछे हट जाते हैं।
हाँ, जिस हिसाब से इस इलेक्शन में उनकी जो भूमिका रही है, उनके चेहरे पे लोगों ने वोट दिया है, आप माने ना माने ठीक है, जितने भी पॉलिटिकल पंडित्स रहे हैं वो सब फेल हो चुके हैं इस इलेक्शन में।
हाँ बिल्कुल, ये बात तो है।
तो कहीं ना कहीं लोगों ने, लोगों में उनकी लोकप्रियता भी बढ़ी है। तो एक ये होगा कि उनको आइडियल कैंडिडेट हैं वो लीडर ऑफ अपोजिशन के, तो मुझे लगता है वो लीड करेंगे। और अब तो
और अगर पांच साल बाद की तैयारी करनी है तो फिर तो उनको एलओपी बनना ही चाहिए, फिर तो एलओपी बनना चाहिए।
फिर तो बिल्कुल बिना एलओपी बने आप सोचेंगे कि यार मैं साइड एक्टर होके और मैं फिल्म का हीरो बन जाऊं, तो वो ऐसा हो नहीं सकता। तो आपको अगर अगली फिल्म, अगर आपको अगली फिल्म में हीरो बनना है तो आपको यहाँ पर भी एक अच्छी भूमिका निभानी पड़ेगी।
बट कोशिश वो हमेशा यही करते हैं। अच्छा अभिषेक, दो मुद्दे और हैं मेरे पास बात करने के लिए आज NEWJ Dialogue में। पहला ये कि नरेंद्र मोदी का मंत्रालय कैसा दिखेगा। पहले क्या हो रहा था कि जो भी बड़ी मिनिस्ट्रीज थी, स्पेशली सीसीएस, कैबिनेट कमेटी और सिक्योरिटी वाले जो चार मंत्रालय होते हैं, वो चारों मंत्रालय बीजेपी ने हमेशा दस साल में अपने पास रखे हैं। क्या वो चार मंत्रालय जिसमें डिफेंस मिनिस्ट्री है, फाइनेंस मिनिस्ट्री है, होम मिनिस्ट्री है और विदेश मंत्रालय है, क्या इन चारों में से कोई कॉम्प्रोमाइज हो सकता है? क्या इन चारों में से कोई टीडीपी या जेडीयू को मिल सकता है?
बहुत मुश्किल है कि ये चारों जो मंत्रालय हैं वो किसी और के पास जाएंगे। बीजेपी और इनफैक्ट NDA अलायंस को भी पता होगा, उनके जो पार्टनर्स हैं उनको पता होगा कि यार ये चार बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज है जो उनको खुद को पता है कि ये हमें नहीं मिलने वाली है, तो वो उसके सपने भी नहीं देख रहे होंगे या वो टेबल पे भी उस बात को नहीं रखेंगे।
क्या nitish kumar ये नहीं कहेंगे कि वाजपेयी एरा में, वाजपेयी सरकार में जॉर्ज फर्नांडिस जो उनके साथी थे वो डिफेंस मिनिस्टर थे, तो ये एक प्रेसिडेंट है बीजेपी सरकार का कि वो किसी दूसरी पार्टी के नेता को डिफेंस मिनिस्टर सीसीएस का एक मंत्री बना चुके हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, बार्गेनिंग पावर अब जो है वो जेडीयू और टीडीपी दोनों के पास है, तो वो कैसे बार्गेन करते हैं और कौन सी सीटों और कौन सी मिनिस्ट्रीज बार्गेन करते हैं वो तो टोटली उनके ऊपर डिपेंड करता है। बट uh, मुझे नहीं लगता कि बीजेपी ये चारों ही बड़े uh, मंत्रालय को कॉम्प्रोमाइज़ करेगी सिर्फ इस वजह से कि यार उनके नंबर्स कम है। कहीं ना कहीं फिर भी अभी भी वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है और ये चारों ही उनकी कोर स्ट्रेंथ रही है। आप डिफेंस सेक्टर्स की बात कर लो, आप फॉरेन मिनिस्ट्री की बात कर लो, आप होम मिनिस्ट्री की बात कर लो, तो ये सारी चीज़ें ये कॉम्प्रोमाइज़ उनको मुझे मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि ये कॉम्प्रोमाइज़ बीजेपी नहीं करेगी।
ये कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे।
लेकिन बाकी के मंत्रालय जैसे रेलवे मिनिस्ट्री है, शिपिंग और ये रोड एंड हाईवेज है, तो मुझे लगता है ये सारी चीज़ें
क्या रोड एंड हाईवेज छीना जा सकता है नितिन गडकरी से?
मुझे मुझे फुल डाउट है कि ये जा सकता है। नितिन गडकरी को वापस कुछ नया दिया जा सकता है। हालांकि नितिन गडकरी, मुझे पर्सनली नहीं लगता कि नितिन गडकरी से अच्छा कोई मिनिस्टर था पिछले पाँच साल में।
क्या उनसे बेहतर कोई हो सकता है रोड एंड हाईवेज मिनिस्ट्री के लिए? क्या वो खुद चाहेंगे कि उनको कोई और मिनिस्ट्री मिले?
देखिए, प्रॉब्लम यहीं पे आ जाती है कि वो किसी के चाहने न चाहने से कुछ होगा नहीं। अब आप भी जान आप भी ये चीज़ बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि बीजेपी हाईकमान किस हिसाब से काम करता है और अब जब वो Coalition Government में है तो बीजेपी का मान बीजेपी की मानसिकता क्या होगी, ये अब मेरे से ज़्यादा अच्छी तरीके से आप जानते हैं।
प्रधानमंत्री का प्रेरोगेटिव है।
आपने बहुत लंबे समय से कवर किया है बीजेपी को।
मुझे एक बात बताइए अभिषेक, क्या एग्जिस्टिंग मिनिस्टर्स जो हैं, ये top four ministers, amit shah गृह मंत्री के रूप में, एस जयशंकर विदेश मंत्री के रूप में, निर्मला सीतारमण फाइनेंस मिनिस्टर के रूप में और राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर के रूप में, इन चारों का भविष्य क्या देखते हैं आप?
हम्म।
क्या ये मिनिस्टर्स बने रहेंगे, यही चार मंत्रालय संभालेंगे या फिर ये आउट हो सकते हैं
नहीं, मुझे लगता है कि फॉरेन मिनिस्ट्री की बात करें तो आई गेस जयशंकर अ, बने रह सकते हैं, क्योंकि उनसे अच्छी अभी तक किसी ने वो कमान संभाली नहीं है और मुझे कोई ऐसा कैंडिडेट भी दिखाई नहीं देता है कि जो फॉरेन मिनिस्ट्री, हाँ, क्योंकि डिप्लोमेट रह चुके हैं, उनको वो एरिया का वो एक्सपर्टीज उनको जानते हैं कि ये कैसे किसको हैंडल करना है।
जो ऐसे रिप्रेजेंट कर सके वर्ल्ड फोरम में?
तो वो मुझे लगता है कि वो Jaishankar will be safe, but Nirmala Sitharaman को चेंज किया जा सकता है, क्योंकि उनके जो पिछले बजट सेशन और उसके पहले बजट सेशन में आम आदमी जो है उसको काफ़ी कुछ मिला नहीं है बजट में, और कहीं ना कहीं ये नाराज़गी हमने ओवरऑल इलेक्शन में भी देखी है कि आम आदमी को जब कुछ मिलता नहीं है तो वो अपनी नाराज़गी वोट के ज़रिए दिखाता है।
बिल्कुल। अच्छा, एक और चीज मुझे बताइए, 20 साल से इस देश ने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर नहीं देखा है। जो लास्ट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इस देश के वो लाल कृष्ण आडवाणी थे वाजपेयी सरकार में।
बिल्कुल। हम्म।
क्या नरेंद्र मोदी के तीसरे टर्म में कोई डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हो सकता है?
संभावना बहुत कम है इस चीज़ की कि वो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर रखें। वो मुझे लगता है कि एक ही वही संदेश है कि प्राइम मिनिस्टर तो एक ही होगा और उनकी ही छत्र छाया में गवर्नमेंट चल रही है, जो बीजेपी हमेशा पोर्ट्रे करते आ रही है कि एक ही अम्ब्रेला के अंडर सारे लोग होते हैं और वो अम्ब्रेला होल्डर पीएम होता है। तो मुझे लगता है तो कहीं ना कहीं डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट क्रिएट करके वापस आ, किसी को देना बहुत, इट्स वेरी अनलाइकली, बहुत बहुत ज़्यादा कम है।
बिल्कुल, संभावनाएं बहुत कम है इस बात की। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि nitish kumar को डिप्टी पीएम पोस्ट ऑफर की जा चुकी है इंडिया अलायंस की तरफ से, तो क्या ऐसा हो सकता है कि NDA या मोदी और शाह की जोड़ी उनको रोकने के लिए ये कह दे कि आप वहाँ जाके क्यों डिप्टी पीएम बन रहे, यहीं बन जाओ।
देखिए, फिर वही बात संभावनाओं पे आ जाती है, हाइपोथेटिकल वाली बातें हैं। तो क्योंकि जेडीयू और nitish kumar का इतिहास वैसा रहा है कि वो बहुत अपॉर्चुनिस्टिक हैं, तो वहाँ से ज़रूर उनको ये ऑफर हुई है डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट, और उस बारे में वो डेफिनेटली सोच भी रहे हैं। हालांकि वहाँ पर जाने के बाद नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी।
एक प्लेन में जाने की जरूरत थी नहीं। हाँ, एक प्लेन में जाने की जरूरत थी नहीं।
आप वो जो आप वीडियो देखेंगे तो उसमें जो बॉडी लैंग्वेज दिखाई दे रहा है वो पूरे ही तरीके से दिखा रहा है कि यार मैं बहुत मस्त हूँ। He has already thought about his coming steps कि क्या लेना है उनको। तो मुझे लगता है कि वो बहुत श्योर हैं कि उनको कहाँ किस तरफ जाना है।
यार कभी-कभी मैं सोचता हूँ अभिषेक कि nitish kumar से ज्यादा दिमाग क्या सच में किसी पॉलिटिशियन के पास हो सकता है?
आप इसको दिमाग कह लीजिए, कूटनीति कह लीजिए, कुछ भी कह सकते हैं हम, but then again it's politics, और पॉलिटिक्स ऐसे ही की जाती है।
नहीं, इतना राजनीतिक जो समझ है ये बात तो माननी ही पड़ेगी। मतलब nitish kumar, आप ये सोचिए कि इतने सालों से बिहार के सीएम है, कोई भी गठबंधन जीते सीएम nitish kumar होंगे, किसी भी गठबंधन में वो रहे सीएम nitish kumar होंगे,
और आप ये भी देखिए कि वो सीएम nitish kumar ही बनते हैं और उनके बिना सरकार भी नहीं बनती है।
नहीं बनती। मतलब मुझे समझ में नहीं आता कि ऐसा क्या हीरे मोती जड़े हैं nitish kumar में कि सारी पार्टियां बिहार में उनके पीछे भागती। मेरे को तो ये कहानी समझ में नहीं आती।
तो nitish kumar
Someday someday we should talk about nitish kumar also.
बिल्कुल, और nitish kumar तो ऐसे व्यक्ति रहे हैं ना, जब उनको पता है कि वो इलेक्शंस नहीं जीत सकते हैं अकेले दम पर, तब वो अलायंस करते हैं, तब वो NDA का सहारा लेते हैं और तब वो मोदी के इमेज पे वो वोट बटोरते हैं।
हम्म,
जब उन्हें वो वोट मिल जाता है फिर वो सोचते हैं कि ठीक है अब तो वोट मिल गया, अब सीटें मिल गई, अब चलते हैं कहीं और, क्योंकि पोस्ट कहीं और अच्छी मिल रही है।
अब आरजेडी चलते हैं। <laughs>
तो nitish kumar का हमेशा से रहा है। और बिहार के लोग, मुझे लगता है कि अब आप अगर आप देखेंगे तो Chirag Paswan has done very well.
क्या चिराग पासवान मंत्री बनेंगे?
Chirag Paswan को डेफिनेटली मंत्री बनाया जाएगा इस, इस कैबिनेट में, बिल्कुल, क्योंकि पांच सीटों उनको दी गई थी, पांच की पांचों उन्होंने डिलीवर की है।
कैबिनेट मिनिस्टर। आई थिंक सबसे बेस्ट परफॉर्मर चिराग पासवान रहे NDA में, 100% स्ट्राइक रेट है।
बिल्कुल, कोई NDA मतलब अगर बीजेपी के अलायंस पार्टनर की बात करते हैं तो Chirag Paswan has done exceptionally well.
And he he has shown his loyalty to PM Modi and BJP. वो कल बोल चुके हैं कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूं।
आज से नहीं, वो भी कहीं नहीं जा रहे हैं। आप अगर उनके पिताजी की बात करते हैं Ramvilas Paswan, he has also been very loyal to BJP and the NDA.
या
तो कहीं ना कहीं ये भी दर्शाता है कि यार आप किस पे ट्रस्ट कर सकते हैं। जहाँ आप मेरे हिसाब से जेडीयू पे ट्रस्ट करने की बजाय आप इन्हें ट्रस्ट करिए, और अगर आप कोई आपके साथ इतने सालों से है तो यार थोड़ा सा तो रिवॉर्ड बनता है।
बिल्कुल।
एंड आप एक बार मौका देंगे तब पता चलेगा कि काम कैसे करते हैं। तो अब पता ही नहीं चलेगा अदरवाइज कि ये काम करते हैं या नहीं करते हैं। और काम करने के लिए आपको एक बार मौका तो देना पड़ेगा किसी को।
कुछ बीजेपी के नेताओं के बारे में बात कर लेते हैं जिन्होंने अपने अपने स्टेट में बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। Let's talk about Shivraj Singh Chouhan first. He delivered 29 out of 29 seats in Madhya Pradesh.
I think the next home minister could be Shivraj Singh Chouhan.
Shivraj Singh Chouhan, ये मेरी भी गेसिंग है।
Shivraj Singh Chouhan कि ये शिवराज सिंह चौहान ये ऐसे थे, ज-, हा, उनको आप सोचिए वो सीएम थे स्टेट के, आपने वहाँ से हटा के उनको कहा कि नहीं आप सीएम पद छोड़िए, अब आप फोकस करिए एमपीज के इलेक्शंस पे, लोकसभा इलेक्शंस पे।
हम्म।
उनको एक सीट दी आपने विदिशा, वो विदिशा से बहुत बड़े मार्जिन से चुनकर आए, आठ लाख के आसपास का जब उनका मार्जिन रहा है, उसके बाद वो उन्होंने पूरे एमपी में उन्होंने प्रचार किया और उसका नतीजा कल आपको दिख गया।
आठ लाख के आसपास का मार्जिन है उनका। छिंदवाड़ा की सीट हार गई कांग्रेस, नकुलनाथ चुनाव हार गए।
नकुलनाथ नकुलनाथ चुनाव हार गए। कांग्रेस की एक कही जाती थी कि ये एक गढ़ है छिंदवाड़ा, बिल्कुल।
जैसा रायबरेली अमेठी वैसा छिंदवाड़ा बोलते थे।
तो वो छिंदवाड़ा जब हार रही हार गई कांग्रेस और वो बीजेपी के खेमे में आ गई है, तो आप सोचिए ना कि कितनी बड़ी बात है। और इसी वजह से शिवराज सिंह चौहान मुझे लगता है कि एक वो भी जब हाईकमांड से जब बात करेंगे तो कह सकते हैं कि भैया हमने तो अपना स्टेट डिलीवर किया।
बिल्कुल।
यू अब वो amit shah को काउंटर कर सकते हैं, what about you, you did not. आपके गुजरात में अभी भी एक सीट रह गई कांग्रेस, हाँ दस साल में पहली बार कांग्रेस ने वहाँ पर खाता खोला आपके राज्य में।
बनासकांठा रह गई।
तो कहीं ना कहीं वो इंटरनली भी ये सारी चीज़ें निकलेगी और जब होगी तो कैबिनेट ज़रूर रिशफल होगा पूरी तरीके से।
अच्छा, एक चीज मुझे आप और बताएं, और कोई ऐसा बीजेपी का सांसद आपको दिख रहा है जो इस बार मंत्रालय में पक्का है?
देखिए वैसे तो अभी बीजेपी के खुद के लोग तो मुझे कम दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि किस बहुत अलायंस को खुश करना पड़ेगा और ऊपर से इनके बड़े बड़े स्टॉलवर्ट नेता जो थे वो इस बार मात खा चुके हैं।
अलायंस को खुश करना ज्यादा जरूरी है फिलहाल। स्मृति ईरानी क्या मंत्री बनेंगी? चुनाव हार गई अमेठी से।
देखिए स्मृति ईरानी ने काम ज़रूर किया है, भले वो हार गई हैं, वो वेरियस फैक्टर्स से जिस वजह से वो हारी हैं चुनाव, लेकिन स्मृति ईरानी ने काम किया और कोई इस पर डिनाई नहीं कर सकता, नॉट इवन कांग्रेस कि कांग्रेस के जब लोग वहाँ पर जाते हैं अमेठी में, तो अमेठी में जब वो देखते हैं कि यार ए के फोर्टी सेवन की वहाँ पर फैक्ट्री लगाई गई है, ठीक है, वहाँ पर रोड्स बने हैं, कॉलेजेस बने, यूनिवर्सिटीज़ बने, तो काम तो हुआ है।
हम्म। हम्म। फैक्ट्री लगी हुई है, कॉलेज बना, यूनिवर्सिटी बनी है, बहुत काम हुआ है अमेठी में।
और पिछले पाँच सालों में उन्होंने काम जब डिलीवर करके दिया तो मुझे लगता है एक और कोई कोई मिनिस्ट्री एच आर डी जैसी मिनिस्ट्री उनको दी जाती है वापस।
2014 में वो अमेठी से लड़ी थी, चुनाव हार गई थी, लेकिन मोदी सरकार में मंत्री बनी थी।
बिल्कुल। हम्म। क्योंकि उस टाइम पे उनके पास मेजॉरिटी थी खुद की, तो ये एक डिफरेंस है।
हाँ। और 2019 में अमेठी छोड़कर नहीं गई और अमेठी में उन्होंने rahul gandhi को हराया।
इनफैक्ट उन्होंने अभी भी कहा है कि मैं अमेठी छोड़कर नहीं जाऊँगी, मैं अब हाँ तो वो कह रही है कि तो वो खुद ही उन्होंने कहा है कि अब तो वो वहीं रहेंगे और वापस पाँच साल काम करेंगी।
अमेठी छोड़ के नहीं जाऊंगी, अब तो घर भी है उनका, अब तो वोटर आईडी कार्ड भी वहीं का है।
तो I think it's a very good lesson for her also कि यार किस क्या शॉर्ट कमिंग्स रह गई, आपको उस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है और आप maybe next time you could do better.
या let's talk about UP. अब आप जब यूपी की बात कर ही रहे हैं, अमेठी की बात करें, व्हाट हैपेंड इन यूपी?
UP यूपी ने सबको चौंका दिया है, ऐसे कहते हैं कि
क्या हुआ, कुछ समझ में नहीं आया। हम्म अब मैं मुझे एक्चुअली यूपी से ज्यादा मुझे लग रहा है अखिलेश ने सबको चौंका दिया है।
नहीं, अखिलेश तो हैज़ डन वेरी वेल, उसमें कोई दो बात तो है नहीं, बहुत मेहनत की है उन्होंने, बहुत रैलियां की है ग्राउंड लेवल पे, और उनका जो कॉन्फिडेंस दिख रहा था जब आप उन्होंने जब अलायंस किया, उन्होंने पहली बात तो वो सीटें ज़्यादा देने के लिए तैयार नहीं थे कांग्रेस को, और मुझे अब लग रहा है कि वो वो एक मे बी राइट डिसीजन था उनको कि वो क्यों नहीं देना चाह रहे थे, कि उनको लग रहा था कि यार हाँ, कि उनको पता था कि यार अगर मैं तो जीत के आ रहा हूँ, मैं इन्हें अगर सीटें दे देता हूँ तो मेरी उतनी सीटें कम हो रही है, जो मे बी शायद राइट था।
या बहुत मेहनत करी क्योंकि उनको खुद पे कॉन्फिडेंस था।
उन्होंने जो सीटें कांग्रेस को दी है उसमें से चार पांच सीटें वो लेकर आ सकते थे।
आप ये सोचो कि वो पार्टी जिसके बारे में कहा जा रहा था कि रायबरेली भी नहीं बचा पाएंगे, वो समाजवादी पार्टी के गठबंधन की वजह से छह सांसद चुन के ले आई।
हम्म।
ये यूपी में
यूपी से। लोग कह रहे थे rahul gandhi चुनाव हार सकते हैं रायबरेली से।
यूपी में कंसोलिडेशन ऑफ वोट्स जो है वो बहुत अच्छे तरीके से यूज़ किया है अपोजिशन पार्टीज ने, इंडिया अलायंस ने।
क्या सच में एक बार फिर से जाति के नाम पे वोट पड़ा यूपी में? ऐसा कह रहे हैं लोग कि सबसे बड़ा फैक्टर जातिवादी राजनीति है,
जाति जातिवाद बिल्कुल यूपी में अगर कोई यूपी के पॉलिटिक्स को बहुत अच्छे तरीके से समझता है तो उसको पता है कि जातिवाद वहाँ पर कितना बड़ा कार्ड होता है जब वो इलेक्शंस की बात आती है।
बट ये कार्ड बिहार में नहीं चला।
बिहार में नहीं, बिहार में भी चला बट वो इनके फेवर में चला, वो बीजेपी NDA के फेवर में चला।
हाँ, वहाँ पे, वहाँ पे they perform, NDA perform very good, मतलब approximately they won around thirty, thirty one seats out of forty.
हाँ, वहाँ पर भी, हाँ, तो वहाँ पर भी सेम कार्ड उन्होंने खेला बट वो उनके फेवर में चला। यहाँ पर ये ग्रास ग्रास लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे ये लोगों की नस पकड़ना भूल गए। ये सही से टटोल नहीं पाए कि ये जनता चाहती क्या है।
क्या बीजेपी ने, योगी, मोदी, amit shah ने akhilesh yadav को बहुत हल्के में ले लिया?
मुझे लगता है कि ग्रास रूट लेवल पे जब ये टटोल नहीं पाया, उसका सबसे बड़ा रीज़न ये था कि जब जो कैंडिडेट की लिस्ट योगी ने फॉरवर्ड की थी, प्रपोज की हाई कमांड को, तो वो शायद रिजेक्ट हो गई।
प्रपोज करी।
उनको लगा कि इनकी पॉपुलैरिटी वैसी नहीं है या मे बी सेटिंग एमपीज को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, इस वजह से उनको चेंज कर दिया वो पूरी लिस्ट को।
लल्लू सिंह के सख्त खिलाफ थे योगी आदित्यनाथ की, लल्लू सिंह को टिकट नहीं मिलना चाहिए फैजाबाद अयोध्या से,
क्योंकि वहाँ पर लोग जो फैज़ाबाद के और अयोध्या के जो लोग हैं वहाँ पर लोग थोड़े नाखुश थे उनसे, वो थोड़ी एंटी इनकम्बेंसी थी वहाँ पर, वहाँ पर ज़मीन की दलाली जो है काफ़ी बड़े पैमाने पे हो गई थी, तो उस वजह से ये योगी आदित्यनाथ को पता चल गई थी कि भैया ये एक रीज़न बहुत बड़ा रीज़न है कि ये, ये उनको पता था कि ये बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से ये भले आपने मंदिर बना लिया लेकिन अगर लोग खुश नहीं है कि किसी की ज़मीन चली जा रही है तो सही से मुआवजा नहीं मिल रहा है।
बट उनकी सुनी नहीं गई।
अगर आप वहाँ पर आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं नेशनल हाईवेज लेकिन अगर सही से पैसे नहीं मिलेंगे तो कोई भी नाखुश होगा। तो वो एक
आप मतलब मैं ना इतना शौक में हूँ, आई थिंक जो तीन चार नतीजों ने मुझे चौंकाया उसमें से एक जो नतीजा है वो अयोध्या फैजाबाद का है।
बिल्कुल
फैजाबाद अयोध्या में बीजेपी का हारना, वो भी इतनी बुरी तरह से हारना समाजवादी पार्टी के अगेंस्ट, मतलब मैं शौक में हूँ उसके बाद।
वहाँ पर कंसोलिडेशन ऑफ वोट्स बहुत अच्छी तरीके से हुआ। मुस्लिम वोट्स और जो छोटी जाति के जो वोट्स थे वो पूरी तरीके से समाजवादी पार्टी को मिले हैं। और वहीं पे जो दूसरे जो वोट्स थे ब्राह्मण, क्षत्रिय और ये सब वोट जो थे वो सही से मिल नहीं पाए।
लोग घर से बाहर ही नहीं निकले।
लोग घर से, एक तो लो वोट वोट काउंट जो है कि लोग आए ही नहीं वोट करने के लिए, लोगों को लगा ठीक है 400 पार का नारा दे रहे हैं मतलब तो यार ये इतने कॉन्फिडेंट हैं जीत ही जाएंगे, अगर हम वोट नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा।
क्या अखिलेश को सच में ही अंदेशा था कि वो इतनी बड़ी विक्ट्री उनको मिल सकती है यूपी में? मतलब he has done amazingly well.
मुझे लगता है कि इतनी बड़ी जीत उनको कहीं ना कहीं नहीं, उसका अंदाज़ा नहीं था, लेकिन वो कॉन्फिडेंट है कि हम जीतेंगे ज़रूर, अच्छी सीट, अच्छी खासी सीट वो लेकर आएंगे।
पच्चीस तीस का तो उनको अंदेशा था।
20 से 22 सीटें वो बहुत कॉन्फिडेंट है कि इतनी तो हम लेकर आ ही जाएंगे। वो कांग्रेस को मिला के मैं 20 से 22 सीटें कह रहा हूँ, क्योंकि इस बार एसपी ने वोट लड़ा, एसपी ने इस बार इलेक्शन लड़े नहीं, तो उनको बहुत कॉन्फिडेंट था कि यार हम जो है वो 20 से 22 सीटें लेकर आ जाएंगे।
और जब मैं कहता हूँ कि बीएसपी ने कंटेस्ट नहीं किया इलेक्शन, इसका मतलब ये नहीं कि उन्होंने लिटरली इलेक्शन नहीं लड़ा, उनके जो कैंडिडेट्स थे वो कहीं भी प्रचार करने नहीं गए।
कैंडिडेट खड़े नहीं किया।
मायावती, बिल्कुल, आप सोचिए कि कितनी शॉकिंग बात है कि अगर ये डेफिनेटली बैकडोर डील थी।
मायावती खुद बाहर नहीं निकली घर से। ये कोई कोई बैकडोर डील थी मायावती अखिलेश की?
आप सोचिए कि कोई, कोई भी प्रमुख, कोई किसी भी पार्टी का प्रमुख इलेक्शन रैलीज क्यों नहीं करेगा,
मायावती ने सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है पूरे चुनाव में,
और वो भी लास्ट टाइम, एकदम एकदम लास्ट टाइम।
बिल्कुल आखिर में।
हाँ, कुछ नहीं।
कोई प्रचार नहीं, कोई रैली नहीं, कोई रोड शो नहीं, कुछ भी नहीं किया मायावती ने
ये तो बीएसपी के जितने वोट्स थे वो सारे के सारे शिफ्ट हो गए एसपी और कांग्रेस को।
एसपी को।
आपको याद होगा कि amit shah का एक एआई वीडियो बहुत वायरल हुआ था, जो रिजर्वेशन की बात की, रिजर्वेशन खत्म करने वाला डीप फेक वीडियो, वो वीडियो का लेवरेज लेते हुए कांग्रेस और एसपी ने सारे वोट्स जो छोटी जातियां होती हैं, जो जो बेसिकली बहुजन समाजवादी पार्टी का वोट बैंक था, वो उन्होंने अपनी तरफ घुमा दिया।
हम्म रिजर्वेशन खत्म करने वाला डीप फेक वीडियो।
और यही एक इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल आपको वाराणसी में भी देखने मिला।
वाराणसी में क्या हुआ अभिषेक? एक लाख चालीस हजार के आसपास का मार्जिन है पीएम मोदी का बस।
मैं आपको बता रहा हूँ कि यही रीज़न था।
आप खुद बनारस के हैं, आप बताइए क्या हुआ, आपको जवाब देना है इस बात का।
मैं मैंने जब लोगों से बात की वहाँ पर कि ये एग्जैक्टली क्या चीज़, लोगों में इतना ऐसे कैसे सेंटिमेंट्स बदल गए अचानक से, कि तो लोगों को यही था कि जितने भी जो समाज है, जैसे कुनबी समाज हो गया, फिर उसके बाद शूद्र समाज हो गया, ये सारे ही लोगों ने बीजेपी को वोट इसके लिए नहीं दिया कि उनको इस कहीं ना कहीं रिजर्वेशन का खतरा लग रहा था कि यार अगर ये आ जाते हैं तो सही में हमारी रिजर्वेशन चली नहीं जाए। हालांकि डैमेज कंट्रोल करने के लिए फिर पीएम मोदी ने कहा कि नहीं ऐसी कोई नहीं है, ये तो गलत चीज़ है, हम रिजर्वेशन को छुएंगे भी नहीं, मेरे रहते हुए कोई रिजर्वेशन को टच नहीं कर सकता, लेकिन वो सब तक पहुंचा नहीं।
बट वो मैसेज तब तक पहुंचा नहीं, लेट हो गया,
दस में से करीबन करीबन तीन लोगों तक वो वो मैसेज पहुंचा, बाकी सात लोगों के पास वो मैसेज पहुंचा ही नहीं। आपको पता है आजकल डिजिटल का ज़माना है, तो एक वीडियो कितनी तेज़ी से वायरल होता है, तो इसका कहीं ना कहीं फ़ायदा कांग्रेस को और एसपी को हुआ, जो उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से उठाया भी।
वायरल होता है।
उन्होंने ये मुद्दा उठाया कि अगर ये आ जाते हैं तो देखिए इन्होंने कहा है कि रिजर्वेशन ख़त्म कर देंगे, और ये कहीं ना कहीं कम्युनिकेट करने में रह गए, चूक गए।
जल्दी से बात कर लेते हैं महाराष्ट्र के बारे में। मेरे हिसाब से बंगाल के बारे में बात करके क्या ही करेंगे हम, क्योंकि बंगाल की तो कहानी ही डिफरेंट है। mamata banerjee अलग ही लेवल पे चल रही हैं, ऐसा रथ चल रहा है जीत का कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा।
बिल्कुल।
महाराष्ट्र के बारे में I want to talk. Maharashtra में क्या हुआ, मतलब क्या devendra fadnavis से गलती हुई? ये पूरा जो रायता फैला, दो पार्टियां टूटी, दो पार्टियों के आधे आधे हिस्से आप NDA में लेकर आए, आधे आधे हिस्से वहां चले गए NDA में। ये जो खिचड़ी पकी महाराष्ट्र में, कोई खा नहीं पाया और अल्टीमेटली फायदा इंडिया अलायंस को हो गया।
बिल्कुल।
मतलब आप ये सोचिए, महाराष्ट्र में कांग्रेस पार्टी जिसको कह रहे थे कि खत्म हो चुकी है महाराष्ट्र से, वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है।
बिल्कुल, महाराष्ट्र में दो बड़े फैक्टर्स हुए। पहली बात तो मराठा रिजर्वेशन का। मराठा रिजर्वेशन की जितने भी जो सिंपैथी वोट्स थे वो सारे के सारे शरद पवार और शिवसेना uddhav thackeray को मिले हैं।
हम्म
कहीं ना कहीं कांग्रेस को भी ये vote share मिले हैं।
और दूसरा सबसे बड़ा था जो लोगों के मन में ये चलो ये आ गया था कि यार ये किसी भी पार्टी से लोगों को उठा के लाते हैं जिसके ऊपर आरोप है भ्रष्टाचार के, ये उन्हें भी लेकर आते हैं और अपनी वॉशिंग मशीन में,
एक दिन पहले अजीत पवार पे आरोप और अगले दिन अजीत पवार आपके साथ।
हाँ, ये वॉशिंग मशीन वाली जो पूरी इनकी जो पॉलिसी थी, लोगों को समझ में आ गई कि यार ये तो सही नहीं है, आप अपनी बातों से मुकर रहे हो। तो वोटर्स जो हैं उन, वो उन्होंने सीधे तरीके से नकार दिया। ये दो बड़े रीजन थे महाराष्ट्र में। और कुछ ऐसे इलाके थे जहाँ पर लोग वोट करने बाहर नहीं आए, वो मे बी इनके ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से इनके कैडर्स जो हैं वो ऑन ग्राउंड मौजूद नहीं थे। मुंबई में जो अगर मैं बात करता हूँ, मुंबई की अगर मैं बात करता हूँ तो लोगों ने प्रचार ही नहीं किया है।
कोई प्रचार करने नहीं आया।
तो ऑन ग्राउंड जो आपके कैडर्स जब वही नहीं होते, जैसे आपने देखा होगा 2019 में सेम कांग्रेस के साथ था, कांग्रेस के कैडर्स ऑन ग्राउंड थे ही नहीं, जिसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा 2019 के इलेक्शन में। तो ये 2024 बीजेपी के लिए लेसन था कि अगर आप ऑन ग्राउंड काम नहीं करोगे और सिर्फ हवाबाजी आप कर रहे हो कि यार हमने ये सब काम कर लिया, आप इंटरव्यूज दिए जा रहे हो, लेकिन अगर आप ऑन ग्राउंड मौजूद नहीं हो तो आपका कोई अस्तित्व नहीं है।
मुंबई में क्या हुआ? मुंबई में लास्ट इलेक्शन में क्लीन स्वीप था बीजेपी का, तब uddhav thackeray साथ में थे।
बिल्कुल,
लेकिन इस बार बीजेपी के सारे कैंडिडेट्स ऑलमोस्ट हार रहे हैं मुंबई और आसपास के इलाकों में, और शिंदे सेना के कैंडिडेट्स भी हार रहे हैं। दो सांसद आए मुंबई की छह सीटों में से, एक बीजेपी और एक शिंदे सेना।
एक बीजेपी और एक शिंदे, बिल्कुल। तो ये कहीं मैं आपको बता रहा हूँ ना, दो बड़े फैक्टर्स थे। एक तो ये ऑन ग्राउंड मौजूद ही नहीं थे, इनको लगा कि ठीक है बस मोदी के नाम पे वोट मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आपने रोड शो तो कर लिया, लेकिन आप अगर घर डोर टू डोर नहीं पहुंचोगे तो वो एक आपका आपको खामियाजा भुगतना ही पड़ेगा। और दूसरा, जब हम विदर्भ की बात करते हैं तो आरएसएस का ना होना वहाँ पर, आरएसएस से आपने कहा है कि आपने आरएसएस को नाराज़ कर दिया, और जब आप आरएसएस को नाराज़ कर देते तो उनके कैडर्स आपके लिए नहीं आएंगे, आप भूल जाते हैं।
हम्म। आपका जो ये बयान था, इस जेपी नड्डा का जो बयान था बीजेपी अध्यक्ष का, कि जब हम असक्षम थे तब हमें आरएसएस की ज़रूरत थी, अब हम सक्षम हैं तो अब हमें आरएसएस की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल। हम्म। उन
मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा फैक्टर था काफ़ी स्टेट्स में बीजेपी को नुकसान पहुंचाने का।
बिल्कुल। ये महाराष्ट्र के विदर्भ से, विदर्भ में तो ये बहुत बड़ा फैक्टर ये दिखा है कि आपने, आपने कह दिया कि नहीं, हाँ, अब हम सक्षम है तो हमें ज़रूरत नहीं है। जो कैडर्स आपके लिए पिछले कई दशकों से काम कर रहा है, आप उससे सीधा नकार देते हैं, कहते हैं अरे आपकी ज़रूरत नहीं है अब हमें।
नितिन गडकरी का विक्ट्री मार्जिन एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार के आसपास है।
ये वहीं पे वो दिखता है, जबकि नितिन गडकरी की सबसे सेफ सीट मानी जाती है नागपुर। नागपुर आरएसएस, आरएसएस का हब है एक, आप नागपुर आरएसएस का हब है, तो आप सोचिए कि वहां पर अगर इस तरीके से पोलराइजेशन ऑफ वोट्स हुआ है तो ये कितना, कितना दुख पहुंचा होगा उस, उस कैडर को, आरएसएस के कैडर को, जो इतने साल से काम कर रहा है बीजेपी के लिए।
चार पांच लाख से कम का मार्जिन होता ही नहीं है उस सीट पे। नागपुर
लेकिन अब आप मुझे बताइए कि दिल्ली, जहां पर आम आदमी पार्टी इतने जोरों शोरों से लगे हुए थे, कांग्रेस पार्टी 4 और 3 का अलायंस था इनका, वहां पर बताइए क्या हुआ?
मेरा फेवरेट टॉपिक है आम आदमी पार्टी, मुझे बड़ा मजा आता है आप, आपके बारे में बात करने में। सी, पूरा जो सिंपैथी का जो खेल था ना अरविंद केजरीवाल का, कि मुझे जेल में डाल दिया, मेरा नौ किलो वजन कम कर दिया, मुझे इंजेक्शन दिए जा रहे हैं, मुझे दवाई नहीं लेने दी जा रही है, मतलब बहुत कुछ बोला है अरविंद केजरीवाल ने। रुकते ही नहीं है, पहली बात तो वो बोलना शुरू करते हैं तो रुकते ही नहीं है। उसके बाद उनकी पत्नी भी सामने आई, उन्होंने बोला कि आप जहां देखो आपको अरविंद केजरीवाल ही नजर आएंगे, उन्हीं की आत्मा है। मतलब कुछ नहीं चला दिल्ली में, कुछ भी नहीं चला। स्वाति मालीवाल को अरविंद केजरीवाल के घर में पीटना, अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी के कई नेताओं के ऊपर शराब घोटाले के आरोप लगना, उनका खुद जेल जाना, पूरी की पूरी क्रेडिबिलिटी खत्म हो चुकी है आम आदमी पार्टी की और स्पेशली अरविंद केजरीवाल की। मतलब आप ये सोचो कि जो नेता द मैन अगेंस्ट करप्शन का नारा लेकर आया था, जिसने कहा था कि मेरे अलावा सब बिके हुए हैं, सब बिके हुए हैं जी, और कोई और कोई यही नहीं मार्केट में, मैं अकेला पाक साफ हूँ, पूरी इमेज धुल चुकी है।
सब करप्ट हैं,
आप पंजाब के देख लो जो रिजल्ट्स हैं, पंजाब में तेरह सीटें हैं, आम आदमी पार्टी की सरकार है। दो साल पहले आम आदमी पार्टी बम्पर मेजोरिटी से वहां पे विधानसभा चुनाव जीती, आज तीन सांसद चुन के दिए हैं आम आदमी पार्टी।
वो भी बहुत कम मार्जिन से, हम्म, बिल्कुल
गिरते पड़ते जीते हैं वो, गिरते पड़ते बड़ी बहुत कम मार्जिन से। दिल्ली की सातों की सातों सीटें हार गए, आम आदमी पार्टी के चार कैंडिडेट वो भी हारे और कांग्रेस के तीन कैंडिडेट वो भी हारे, सब हार गए।
वो भी हारे।
और पूरा जो सिंपैथी का पूरा खेल था बिल्कुल काम नहीं किया अरविंद केजरीवाल के फेवर में। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, मैंने कल एक वीडियो देखा रात में रिजल्ट्स आने के बाद कि सौरभ भारद्वाज, क्योंकि अरविंद केजरीवाल तो सरेंडर कर चुके हैं दो तारीख को, वो फिर जेल में, तो सौरभ भारद्वाज पता नहीं किस चीज की मिठाई अरविंद केजरीवाल की फोटो को खिला रहे हैं।
मिठाई खिला रहे थे, इतना क्या सेलिब्रेट कर रहे थे, आपकी तो तीन सीटें आई है सिर्फ।
मुझे समझ में नहीं आया, मुझे समझ में नहीं आया। इसी बात से मुझे एक और चीज याद आई कि मैं कल दोपहर के बाद से एक मीम देख रहा था सोशल मीडिया पर कि इस इलेक्शन में सब खुश हैं, सब खुश हैं, सबके लिए था ये।
हाँ, ये इलेक्शन सबके लिए, सबके लिए था, मतलब इंडियन इंडियन वोटर्स ने सबको खुश किया कि ठीक है भैया आप भी खुश, आप भी खुश, मैं भी खुश, ईवीएम भी खुश, ईवीएम भी खुश।
ये ऐसा इलेक्शन है कि कोई दुखी नहीं है, सब खुश हैं, सबको खुश किया है, <laughs> सब खुश है, ईवीएम भी खुश है, चुनाव आयोग भी खुश है कि सारे सारे आरोप धुल गए हमारे, अब मैं बोल सकती हूँ
ईवीएम बोल रहा है कि भैया इस बार तो ई हाँ, ईवीएम को लगा कि यार ये इलेक्शन तो कम से कम मेरे लिए बहुत अच्छा था, कोई आरोप नहीं, कोई प्रत्यारोप नहीं।
कि किसी ने कोई आरोप नहीं लगाया ईवीएम के ऊपर,
हाँ, इलेक्शन कमीशन नाच रहा होगा कि भैया ये इलेक्शन में तो हमारी, हाँ कि ये आ, आप जो कल मुझे गालियां दे रहे थे, आज आप मेरे पैर पकड़ रहे हैं कि भैया हमने डेमोक्रेसी बचा ली।
हमारी क्रेडिबिलिटी अभी भी है
तो ये इलेक्शन तो बहुत बढ़िया था।
सबके लिए। बीजेपी इसके लिए खुश है कि चलो हम सरकार बना रहे हैं और नरेंद्र मोदी फिर से तीसरी बार पीएम बन रहे हैं।
सरकार बन रही है तीसरी बार।
कांग्रेस पार्टी इसलिए खुश है कि देखो हमने अपनी सीटें डबल कर दी और बीजेपी को मेजोरिटी लेने से रोक दिया।
हमने
आम आदमी पार्टी पता नहीं क्यों खुश है, बट वो भी खुश है, वो भी खुश है, सब खुश हैं।
वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
mamata banerjee खुश हैं, क्लीन स्वीप कर दिया बंगाल। akhilesh yadav खुश हैं कि बीजेपी का रथ रोक दिया यूपी में। uddhav thackeray बड़े खुश हैं कि साबित कर दिया कि बॉस कौन है शिवसेना का।
बिल्कुल,
शरद पवार खुश हैं कि इस बुढ़ापे में भी मतलब अभी भी देखो मुझ में कितना दम है, बहुत अच्छा परफॉर्म किया शरद पवार की पार्टी ने।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, 80% का स्ट्राइक रेट है उनका।
मतलब chandrababu naidu खुश हैं कि मैं फिर से किंग मेकर हूं। nitish kumar खुश हैं कि मुझे दोनों तरफ से ऑफर है।
<laughs>
डीएमके खुश है कि एक बार फिर से पूरा 39 के 39 इंडिया अलायंस के पास है, क्लीन स्वीप कर दिया तमिलनाडु। मतलब मुझे ये समझ में नहीं आया कि दुखी कौन है।
दुखी दुखी मुझे लगता है आने वाला समय बताएगा कि कौन होगा।
दुखी जनता ना हो जाए बस ये Coalition government के चक्कर में।
बस सबसे बड़ा सवाल यही है कि कहीं ना कहीं अभी जि, जिस जितनी सारी ये हंसी दिख रही है, कहीं वो जनता के लिए निराशा का कारण न बन जाए।
हाँ बिल्कुल। तो क्या होगा अब अगले पांच सालों में, Coalition government कैसे चलाएगी इस देश को? दस सालों से हमने फुल मेजोरिटी की सरकार देखी, लेकिन अब जोड़ तोड़ की सरकार के साथ ये देश चलेगा। इसके क्या नतीजे होंगे, देश का क्या भविष्य होगा, ये सब हम देखेंगे। मैं हूं पारस कोठारी और ऐसे ही NEWJ Dialogues देखने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल, और जिसे आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।
मैं हूं अभिषेक पांडे।